Welcome to all of you in my YouTube channel learn math clearly. तो आप हायर मैथमेटिक्स की एबीसीडी को समझ सकें, मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स आपके लिए पेन ना क्रिएट करें, आप मैथमेटिक्स को एंजॉय कर सकें, इस पर्पज से हमने प्लेटफॉर्म पे थोड़ा सा वर्क करा आपके लिए। देखते हैं एक चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ, जैसे थंबनेल में आपको दिख रहा होगा Lucknow University Abstract Algebra, तो अगर अदर students लेक्चर को देख रहे हैं तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होंगे। एलयू स्टूडेंट को बेनिफिट ये है कि जो अपनी बुक प्रकाशन केंद्र की फॉलो करते हैं ना, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अंडर ग्रेजुएट मैथमेटिक्स में, उससे उनको चीज़ें एक सीक्वेंस में मिल जाएंगी। जिस चैप्टर जिस ऑर्डर में वहाँ पे उनको कंटेंट दिया गया है, कंटेंट इस यहाँ पे एक सीक्वेंस में मिल जाएगा। अदर students अगर लेक्चर को देख रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट आप सभी के लिए इक्वली यूजफुल है। लेक्चर आज का स्टार्ट करूँ उससे पहले मैं अपने हर लेक्चर में दो बातें बोलता हूँ कि क्लैरिफिकेशन मस्ट है, आप सब्जेक्ट को तभी इंजॉय कर सकते हो। और इस पर्पज़ से हमने दो स्पेशल लेक्चर सीरीज बनाई हैं। वैसे तो मैं playlist में बार बार लिंक देता हूँ playlist की डिस्क्रिप्शन में, और आप वहाँ से भी विजिट कर सकते हो, चैनल से विजिट कर सकते हो। वहाँ पे Automorphism, Sylow theory, ढेर सारी वहाँ पे लेक्चर सीरीज आपको मिल जाएंगी। लेकिन दो लेक्चर सीरीज वहाँ पे स्पेशली मैं हर बार बोलता हूँ आप ज़रूर विजिट करिए, एक Basics की, एक Basics की लेक्चर सीरीज और एक knowledge capsule की। एक्चुअली में बात यह है कि Algebra स्टार्ट करने से पहले हमने वहाँ पे आपको set relation, Cartesian product, binary operation, homomorphism, isomorphism, जो कुछ भी कॉन्सेप्ट्स आपको जानने चाहिए Algebra स्टार्ट करने से पहले, वो सब Basics की लेक्चर सीरीज में रखे हैं। तो आपको वहाँ से ये चीज़ें मिल जाएंगी, one one function, onto function. और knowledge capsule की जो दूसरी लेक्चर सीरीज है ये इसलिए यूजफुल है, आपको देखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जैसे मैं चैप्टर आपको Automorphism पढ़ा रहा हूँ, Sylow theory पढ़ा रहा हूँ, बीच में प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन की ज़रूरत पड़ गई, मेथड ऑफ कंट्राडिक्शन की ज़रूरत पड़ गई, और साइक्लिक ग्रुप क्या है, कोसेट्स क्या है, क्वेसेंट रिंग क्या है, ऐसे एडिशनल इन्फॉर्मेशंस जो होती है वो knowledge capsule के लेक्चर सीरीज में रखी है। तो ये दोनों आप जरूर विजिट करेंगे। इसके अलावा अदर लेक्चर सीरीज भी अवेलेबल है, उनको आप देख सकते हैं। प्रेजेंट में अगर बात करें तो Ring-Theory की लेक्चर सीरीज पे काम चल रहा है। जो लेक्चर आज आप देखने वाले हैं Ring-Theory की लेक्चर सीरीज चल रही है। और Ring-Theory की लेक्चर सीरीज में अभी तक हमने रिंग की डेफिनेशन, ढेर सारे एग्जांपल्स, प्रॉपर्टीज, स्पेशल रिंग्स, उन सब की बातें कर ली हैं। अगर बात करें जस्ट प्रीवियस लेक्चर की, Ring-Theory के जस्ट प्रीवियस लेक्चर की बात करें तो वहाँ पे हम लोगों ने ring homomorphism का ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट स्टडी करा। Ring homomorphism के बारे में, ring homomorphism के बारे में हमने वहाँ पे स्टडी करा और आज हम ring homomorphism की कुछ प्रॉपर्टीज देखने वाले हैं। आज के लेक्चर में आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा थ्योरम वन, तो ये स्टैंडर्ड प्रॉपर्टीज होती हैं। Ring homomorphism की प्रॉपर्टीज हम देखने वाले हैं। group theory, जैसे मैंने रिंग पढ़ाते समय ही आपको बोला था कि जैसे आपने group theory पढ़ी है, group theory के एनालॉगस कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको रिंग्स में मिलेंगे। group theory में आपने homomorphism पढ़ा था, Ring-Theory में भी आपने homomorphism पढ़ा। group theory में आपने कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ी थी homomorphism की, Ring-Theory में भी उन प्रॉपर्टीज को पढ़ना है। बस डिफरेंस ये है कि ग्रुप में आपके पास एक नॉन एम्प्टी सेट और एक बाइनरी ऑपरेशन होता है, और रिंग में क्या होता है, रिंग के पास एक नॉन एम्प्टी सेट और एडिशन मल्टीप्लिकेशन दो बाइनरी ऑपरेशंस होते हैं।
डिफरेंस ये है, ठीक है। तो जब दो बाइनरी ऑपरेशंस रिंग के पास है तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा केयर करना होता है इसका, और कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं एक बार ज़रा रिजल्ट को रीड करता हूँ, देन आफ्टर आपको समझाता हूँ कि करना क्या है आपको। ये प्रॉपर्टी ring homomorphism की यहाँ प्रूफ करनी है हमें। थ्योरम वन में आपको दिख रहा है if phi is a homomorphism, अगर फाई एक homomorphism है रिंग्स पे of R into R dash, then देखिए फाई homomorphism है, इससे पहले तो फाई आपका मैप है, और मैंने आपको अपने हर लेक्चर में ये चीज़ क्लियर करने की कोशिश करी है कि जब भी आपके सामने फाई कोई फंक्शन या कोई भी फंक्शन या मैप की बात करी जाए तो आपके ब्रेन में तुरंत दो चीज़ें आनी चाहिए। एक चीज़ आपके ब्रेन में तुरंत डोमेन आना चाहिए, एक कोडोमेन। आपके पास दो सेट्स होने चाहिए जिनको डोमेन या कोडोमेन मानते हुए, डोमेन या कोडोमेन मानते हुए आप मैप डिफाइन करोगे। तो homomorphism की बात करी जा रही तो सबसे पहले तो वो एक मैप है, यानी कि डोमेन कोडोमेन चाहिए। तो यहाँ पे Ring-Theory में बातें कर रहे हैं, इसलिए डोमेन और कोडोमेन दोनों एक रिंग्स होंगी। आपके पास एक रिंग आर है जो डोमेन के तरीके बिहेव करे, और दूसरी रिंग आर डैश है। मैं यहाँ पे फिर से रिपीट करता हूँ, आर और आर डैश मेरे बोलने का मतलब ये है कि आप इनके साथ ऑपरेशन एडिशन मल्टीप्लिकेशन का समझ के चलेंगे। रिंग आर मैं बोल रहा हूँ, इसका मतलब ये हुआ कि आर के साथ आप एडिशन मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन मान के चलेंगे, और यहाँ आर डैश के साथ भी एडिशन मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन है। तो रिंग अगर बोला जाए तो आप बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होंगे उसके साथ ऑपरेशन क्या है। तो homomorphism के लिए आपके पास एक रिंग डोमेन के तरीके बिहेव कर रही है और एक दूसरी रिंग है जो कोडोमेन के तरीके बिहेव कर रही है। इसके बीच में फाई एक मैप है। फाई मैप का स्पेशल करेक्टर ये है कि ये homomorphism शो कर रहा है, यानी कि साइन प्रिजर्विंग प्रॉपर्टी। ये तो मैंने अभी आपको जस्ट प्रीवियस लेक्चर में बताया कि अगर ए को ये फाई ए पे, जस्ट प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको ये चीज़ बताई, जरा मैं थ्योरेटिक लिख देता हूँ इसको। वहाँ पे homomorphism मैंने क्लियर करा कि फाई अगर such that R to R dash, ring R से आर डैश पे कोई आपका मैप है, homomorphism हो जाएगा और ring homomorphism हो जाएगा। If for every A B belongs to the domain ring R, दो चीज़ें हो जाए। एक चीज़ क्या हो जाए, फाई आपका ए प्लस बी को मैप करे phi A phi A plus phi B P. ये मैं आपको रिकॉल करा रहा हूँ homomorphism for every A B belongs to the domain ring. दूसरी बात ये मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में भी ये प्रॉपर्टी होनी चाहिए कि phi A dot B equals to phi A dot phi B. ये group theory में जब आपने सीखा था तो वहाँ पे एक ही ऑपरेशन था, बाइनरी ऑपरेशन, तो वहाँ पे केवल एक पॉइंट हम चेक करते थे कि phi A star B equals to phi A star phi B. यहाँ पे दो ऑपरेशन है, एडिशन और मल्टीप्लिकेशन, तो दोनों के रिस्पेक्ट में चेक करना पड़ता है। करना वही होता है कि आप ए बी दो एलिमेंट, आप रैंडमली दो एलिमेंट लीजिए, मतलब रिंग के सारे एलिमेंट्स को अगर आपस में कंपोज करके इमेजेज लें या उनके इमेजेज का कंपोजिशन ले लें, इमेजेज का कंपोजिशन ले लें, वो इक्वल आए कंपोजिशन ऑफ इमेजेज के, ठीक है, कंपोजिशन ऑफ इमेजेज इमेज के कंपोजिशन के इक्वल आ जाए। तो ये मैटर है आपका ring homomorphism. हालांकि मैंने प्रीवियस लेक्चर में पूरा डेडिकेशन ही उसी पे था, तो आप वहाँ से देख लेंगे।
आज जो आपको प्रूफ करना है, जो प्रॉपर्टी प्रूफ करनी है, ये आपने group theory में भी पढ़ा था। क्या प्रूफ करना है कि अगर आपके पास फाई homomorphism है रिंग आर का आर डैश दूसरी रिंग पे, तो आपको प्रूफ करना है कि फाई जो जीरो को मैप करेगा। देखिए जीरो और जीरो डैश दो चीज़ें यहाँ पे लिखी हैं, ये जीरो लिखा है और ये जीरो डैश लिखा है। Where zero is the zero element of ring R, जो डोमेन वाली रिंग है उसके पास जीरो एलिमेंट जीरो से डिनोट करा गया है, और जो को डोमेन वाली आर डैश रिंग है उसके पास जीरो एलिमेंट को जीरो डैश से रिप्रेजेंट करा गया है। ठीक है, जीरो डैश से रिप्रेजेंट करा गया है। तो यहाँ पे आपको प्रूफ करना है कि जो फाई homomorphism है ना, ring homomorphism, वो जीरो एलिमेंट को रिंग डोमेन वाली रिंग के जीरो एलिमेंट को को डोमेन वाली रिंग के जीरो एलिमेंट पे मैप करेगा। अगर लैंग्वेज में मैं बोलूँ तो ये homomorphism की स्टैंडर्ड प्रॉपर्टी होती है, group theory में भी आपने पढ़ा, जीरो एलिमेंट को जीरो एलिमेंट पे ले जाके मैप करता homomorphism. Homomorphism चाहे group theory में हो या ring theory में, हमेशा वो जीरो एलिमेंट को जीरो एलिमेंट पे ले जाके मैप करता है, डोमेन के जीरो एलिमेंट को को डोमेन के जीरो एलिमेंट पे। और दूसरी चीज़ आपको प्रूफ करनी है कि जो homomorphism है, ring homomorphism, ये किसी एलिमेंट के नेगेटिव को, अगर किसी एलिमेंट के नेगेटिव को इससे आप मैप कराएंगे तो वो एक फाई ऑफ माइनस ए आपका इक्वल आ जाता है माइनस ऑफ फाई ए, मतलब उस एलिमेंट के एब्सोल्यूट वैल्यू की इमेज का नेगेटिव आ जाता है आंसर। जरा मैं डायग्रामेटिक इसको आपको एक बार क्लियर कर दूं, देन आफ्टर प्रूफ पे आगे बढ़ेंगे। प्रूफ बड़ा ही सिंपल है, प्रॉपर्टी आप यूज करेंगे देन आफ्टर। देखिए यहाँ पे आपको जो प्रूफ करना है, यहाँ पे जो आपको प्रूफ करना है उसको मैं ज़रा आपको डायग्रामेटिक एक बार समझा देता हूँ। आपके पास एक रिंग आर है, एक रिंग आर डैश है। ये रिंग आर है जो डोमेन के तरीके बिहेव करेगी, दूसरी रिंग आर डैश है जो कोडोमेन के तरीके बिहेव करेगी। ये रिंग है आपकी, चलिए मैं आपके लिए लिख देता हूँ एडिशन मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में, वैसे ऑथर्स लिखते नहीं हैं और आपको आदत डालनी होगी समझने की कि आर और आर डैश रिंग्स हैं, ऑपरेशन ना दिखें तो भी आपको समझना है। तो आपके पास ये रिंग है तो रिंग के पास जीरो एलिमेंट भी तो होगा, एडिटिव आइडेंटिटी होगी ना रिंग के पास, रिंग के पास एडिटिव आइडेंटिटी तो होगी ना। क्यों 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 होगी? क्योंकि रिंग के लिए तीन पॉस्टुलेट थे, आर अंडर एडिशन आपका अबेलियन हो, आर अंडर मल्टीप्लिकेशन आपका सेमी ग्रुप हो और डिस्ट्रीब्यूटिव लॉज होल्ड करें। ये मैं आपको अपने हर लेक्चर में रिवाइज करा देता हूँ रिंग के पॉस्टुलेट्स। तो इस वजह से एडिटिव आइडेंटिटी यानी कि जीरो तो होगा। तो चलिए रिंग की जो एडिटिव आइडेंटिटी है जीरो एलिमेंट, उसको जीरो से डिनोट कर लेते हैं। और ये दूसरी रिंग आर डैश है, दूसरी वाली रिंग आपकी आर डैश है, इसके जीरो एलिमेंट को जीरो डैश से डिनोट कर लेते हैं। इसका जीरो एलिमेंट थोड़ा डिफरेंट होगा तो जीरो डैश से रिप्रेजेंट कर लेते हैं ताकि दोनों जीरोज में डिफरेंस आपको दिख जाए। तो ये जो आर का एडिटिव आइडेंटिटी था जीरो से डिनोट कर लिया, आर डैश की एडिटिव आइडेंटिटी को जीरो डैश से डिनोट कर लिया। अभी जो रिंग्स के बीच में आपकी homomorphism फाई है ना, जो रिंग्स के बीच में homomorphism फाई है, ये क्या कर रही है आपके जीरो को जीरो डैश पे मैप कर रही है, यानी डोमेन वाले डोमेन वाले रिंग के जीरो एलिमेंट को को डोमेन वाली रिंग के जीरो एलिमेंट पे मैप कर रहा है। अगर लैंग्वेज में कहें तो आपको प्रूफ करना है कि होमोमॉर्फिक मैप जो है वो जीरो एलिमेंट को जीरो एलिमेंट पे मैप करता है। group theory में भी यही था, ring theory में भी यही है, इसका प्रूफ करेंगे। दूसरी चीज़ आपको जो प्रूफ करनी है, जो दूसरा पार्ट आपको प्रूफ करना है homomorphism की प्रॉपर्टी, उसमें ये करना है, फिर से वही पूरा स्ट्रक्चर होगा। आपके पास एक रिंग डोमेन में है, दूसरी रिंग कोडोमेन में है और यहाँ के फाई एक homomorphism है। तो आपको प्रूफ करना है अगर किसी एलिमेंट जैसे ए कोई एलिमेंट है उसके नेगेटिव को मैप करना है, माइनस ए को मैप करना है, तो फाई क्या करेगा, फाई ए को मैप करेगा पहले, फाई जो है पहले ए को मैप करेगा और फिर इस नेगेटिव साइन को आगे लगा देगा, ऐसे मैप करेगा फाई। फाई किसी एलिमेंट के नेगेटिव को मैप करने के लिए क्या पैटर्न यूज करेगा, वो ए को मैप कर देगा और नेगेटिव साइन को बाहर यूज कर लेगा। ये homomorphism की प्रॉपर्टी है Ring-Theory में। group theory में भी यही सेम प्रॉपर्टी यूज करी गई है। तो दो प्रॉपर्टीज ये मैंने आपको विजुअली यहाँ पे दिखाया, इसको प्रूफ करेंगे कि कैसे अल्जेब्राइक स्टेप्स कैसे क्या होंगे प्रूफ करने के। प्रूफ कर लेंगे देन आफ्टर आप इस प्रॉपर्टी को यूज कर सकते हैं हमेशा के लिए। तो ज़रा प्रूफ प्रोसीड करते हैं, यहाँ पे प्रूफ प्रोसीड करते हैं, ज़रा हम देखते हैं प्रूफ कैसे कर सकते हैं। ये दोनों प्रॉपर्टीज आपको प्रूफ करनी है कि जीरो एलिमेंट डोमेन का कोडोमेन के जीरो पे मैप होगा और नेगेटिव अगर मैप करना है किसी एलिमेंट का तो उस एलिमेंट के मैप करने के बाद आगे नेगेटिव एलिमेंट लग जाता है, नेगेटिव साइन, ठीक है। तो पहला प्रूफ हम यहाँ पे कर रहे हैं कि homomorphism जो है वो आपका जीरो एलिमेंट को जीरो एलिमेंट पे मैप करता है। देखिए कैसे प्रूफ कैसे करते हैं। Let A belongs to R, कोई एक जनरल एलिमेंट आप डोमेन वाली रिंग, ध्यान दीजिएगा डोमेन में जो रिंग है वो आर है और कोडोमेन में जो रिंग है आर डैश है, ठीक है। ये हमेशा आप ब्रेन में रखेंगे, डोमेन वाली आर है, कोडोमेन वाली आर डैश है। तो प्रूफ को जरा प्रोसीड करते हैं, सिंपल सा प्रूफ है पहले पार्ट का कि लेट ए बिलोंग्स कोई एक जनरल एलिमेंट रिंग का ले लेते हैं, जनरल एलिमेंट ले लेते हैं, तो पक्की सी बात है जी यहाँ पे रिंग डोमेन वाली रिंग में अगर कोई एलिमेंट ए है तो कोडोमेन वाले में वो कैसे मैप होगा, फाई उसको ले जाके phi of A, phi of A कोई एलिमेंट जो phi of A phi image होगी उसकी वो आर डैश में बिलोंग करेगी, आर डैश में बिलोंग करेगी। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखा है कि अगर ए डोमेन वाली रिंग का पार्ट है तो फाई ए जो होगा वो कोडोमेन वाली रिंग को बिलोंग करेगा, ऑब्वियस है। अब जरा एक चीज़ यहाँ पे बताइए मुझे, एक चीज़ बताइए कि आइडेंटिटी एलिमेंट की डेफिनेशन क्या होती है। जो आइडेंटिटी एलिमेंट होता है कहीं पे भी ग्रुप पे रिंग में जो आइडेंटिटी एलिमेंट होता है उसकी डेफिनेशन यही होती है कि वो for every element A ring को या ग्रुप को जिसको भी कोई और एलिमेंट अगर है और उसके साथ कंपोज आप करिए, ऐड करिए, ऐड करिए उस आइडेंटिटी एलिमेंट को, तो रिजल्ट आपका ए ही आए। आइडेंटिटी की डेफिनेशन यही होती है कि उसको किसी और एलिमेंट के साथ आप कंपोज करिए, यहाँ पे कंपोजिशन आपका एडिशन है तो एडिशन यूज कर रहे हैं आप। आइडेंटिटी एलिमेंट की डेफिनेशन यही होती है कि उसको किसी अदर एलिमेंट के साथ कंपोज करिए तो वही एलिमेंट रिपीट हो जाए, आइडेंटिटी का अपना कोई इम्पैक्ट ना पड़े, ऑपरेशन के बाद आइडेंटिटी का अपना कोई प्रभाव ना पड़े, यही होती प्रॉपर्टी आइडेंटिटी की। तो ज़रा आप मुझे ये बताइए, अगर कोई एलिमेंट ए मैंने लिया तो फाई ए आपका आर डैश को बिलोंग करेगा, तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि phi A plus zero dash, देखिए ये आपका एक, ये आपका देखिए ज़रा फिर से उस, उस फिगर को आपको रिकॉल कराते हैं, ये आर आपका रिंग था, ये आर डैश आपकी दूसरी रिंग थी, इनके बीच में फाई homomorphism था। तो अगर, अगर कोई एलिमेंट यहाँ पे ए है, ए है तो उसको फाई ने ले जाके फाई ए पे मैप करा होगा।
और आप बताइए जीरो डैश जो था, जीरो डैश जो था वो आर डैश की एडिटिव आइडेंटिटी थी। तो अगर ये आर डैश की एडिटिव आइडेंटिटी थी तो अगर मैं ये कहूँ कि फाई ए जो एलिमेंट है आर डैश का उसमें जीरो डैश, जीरो डैश बोले तो आर डैश की आइडेंटिटी, इसको ऐड करें तो रिजल्ट क्या आएगा? आइडेंटिटी की डेफिनेशन होती है कि जीरो डैश का अपना कोई इम्पैक्ट नहीं होगा, अपना कोई इम्पैक्ट प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसका मतलब phi A plus zero dash आपका फाई ए के इक्वल आ जाएगा। क्यों आ जाएगा? क्योंकि since zero dash is the identity of R dash, क्योंकि जीरो डैश आइडेंटिटी है तो अपना कोई प्रभाव नहीं छोड़ेगी, वो एज इट इज एलिमेंट जो आपका फाई ए जो एलिमेंट है उसी को रिपीट कर देगी। ये आइडेंटिटी की डेफिनेशन होती है, प्रॉपर्टी होती है। अब जरा आगे प्रोसीड करते हैं। देखिए अगर ऐसा है phi A plus zero dash आपका फाई ए के इक्वल है, अब जरा लेफ्ट स्टेप को ऐसे रखा, राइट में आप देखिए अगर रिंग जो डोमेन में जो रिंग थी वहाँ पे एक एलिमेंट ए था, डोमेन में एलिमेंट ए था और डोमेन वाली आइडेंटिटी क्या थी? जीरो थी, डोमेन वाली आइडेंटिटी जीरो थी, तो ए प्लस जीरो भी तो ए ही आएगा, ए प्लस जीरो भी तो ए ही आएगा। यहाँ पे डोमेन वाली आइडेंटिटी अपना वर्क करेगी तो फाई ए को फाई ए प्लस जीरो लिख सकते हैं, फाई ए प्लस जीरो लिख सकते हैं। क्यों? Since zero is the identity of domain ring R, domain ring R. अभी देखिए बस प्रूफ, बस प्रूफ होने ही वाला है। अभी क्या करेंगे, यहाँ पे लेफ्ट स्टेप ऐसे फिर से रिपीट करते हैं, phi A plus zero dash. Right में हम क्या कर सकते हैं, ये जो फाई ए प्लस जीरो है, फाई आपका क्या है, homomorphism है, फाई आपका homomorphism है, यानी कि फाई ए प्लस बी आपका किसके इक्वल आएगा, phi A plus phi B, यानी कि इमेजेज का कंपोजिशन करिए या कंपोजिशन की इमेज लीजिए। homomorphism की प्रॉपर्टी थी ना, phi A plus B equals to phi A plus phi B, तो यहाँ पे फाई ए प्लस जीरो क्या होगा, phi A plus phi zero, ये हो जाएगा, phi A plus phi zero, homomorphism use कर लेते हैं यहाँ पे, phi A plus phi zero हो जाएगा। अब जरा देखिए आपके पास है phi A plus zero dash equal to phi A plus phi zero. अभी कैंसिलेशन ला, सारे एलिमेंट्स यहाँ पे ग्रुप के हैं या रिंग के भी हैं, तो आपको Algebra में मैंने पढ़ाया था स्टार्टिंग में कि कैंसिलेशन ला होल्ड कर सकता है, ये फाई ए फाई ए आप कैंसिल कर सकते हैं, दोनों तरफ से phi A phi A cancel कर सकते हैं। रिजल्ट क्या बचा आपका, रिजल्ट आपका बचा phi zero equals to zero dash by left cancellation law. मैंने आपको कैंसिलेशन ला बताया हुआ है कि कैंसिल आउट कर सकते हैं आप चीज़ों को, तो यहाँ से कैंसिल कर लिया, phi zero equals to zero dash, यानी कि आपका ये प्रूफ हो गया जो homomorphism होती है Ring-Theory में या group theory में, हालांकि यहाँ Ring-Theory की बात कर रहे हैं, वो जीरो एलिमेंट को जीरो एलिमेंट पे मैप करती है। डोमेन वाली रिंग का जीरो कोडोमेन वाली रिंग के जीरो पे मैप होता है। जल्दी से दूसरा प्रूफ यहाँ पे कंप्लीट करते हैं, जो नेगेटिव एलिमेंट वाला दूसरा प्रूफ था, जल्दी से उस पर आते हैं, छोटा सा प्रूफ है। अ, दूसरे एलिमेंट में आपको प्रूफ क्या करना था मैं जल्दी से याद दिला दूं। यहाँ पे आपको प्रूफ करना था कि किसी एलिमेंट के नेगेटिव को अगर फाई मैप करेगा तो उसका रिजल्ट आता है, नेगेटिव ए को अगर मैप करना है, ए कोई भी जनरल एलिमेंट है रिंग का, तो वो एलिमेंट की मैपिंग के आगे साइन लगा लेता, मतलब साइन को बाहर कर लेता, आप ऐसे याद रखेंगे, साइन को बाहर कर लेता for every A element belongs to the ring. ये आपको प्रूफ करना है। देखते हैं कैसे प्रूफ करते हैं, कैसे इसको प्रूफ करते हैं।
लेट फिर से कोई जनरल एलिमेंट आप डोमेन वाली रिंग से ले लीजिए, डोमेन में आर है, कोडोमेन में आर डैश है। देन देयर एग्जिस्ट, पक्की बात है, अगर डोमेन में आप कोई रिंग कोई एलिमेंट ए ले रहे हैं तो माइनस ऑफ ए भी एग्जिस्ट करेगा। क्यों एग्जिस्ट करेगा, क्यों एग्जिस्ट करेगा? इसका आंसर ये है कि आर अंडर एडिशन मल्टीप्लिकेशन जो डोमेन वाली रिंग है वो रिंग है, और रिंग होने के लिए इसको R under addition abelian group तो होना होगा ना। पॉस्टुलेट नंबर वन रिंग के लिए पहला पॉस्टुलेट है। तो आर अंडर एडिशन ये अबेलियन ग्रुप फॉर्म कर रहा है, अबेलियन ग्रुप है मतलब एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स, इनवर्स तो एग्जिस्ट करेंगे ना, तो अगर ए एग्जिस्ट कर रहा तो ए का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, माइनस ऑफ ए, ए का एडिटिव इनवर्स भी एग्जिस्ट करेगा। इसीलिए यहाँ पे बोला, देखिए Algebra में हर स्टेप पे एक लॉजिक होता है, ऐसे चीज़ें नहीं होती हैं। तो अगर ए एग्जिस्ट कर रहा है डोमेन वाली रिंग में तो माइनस ए भी एग्जिस्ट करेगा, क्यों? क्योंकि अबेलियन ग्रुप होता है रिंग के पॉस्टुलेट से। अभी जरा देखिए, अभी पहले स्टेप में मैंने प्रूफ करा ये प्रॉपर्टी homomorphism की यूज करेंगे कि जीरो एलिमेंट को जीरो डैश पे मैप करता है। क्या करता है? जीरो एलिमेंट को जीरो डैश पे मैप करता है। यहाँ पे जीरो और जीरो डैश आइडेंटिटीज हैं, वो आपको क्लियर है। तो हम क्या कर सकते हैं, जरा देखिए, अगर हम इंटरेस्टेड हैं इसमें ए प्लस माइनस ए का फाई इमेज देखना चाह रहे हैं हम, हम ये फाइंड आउट करना चाह रहे हैं phi A plus minus A, मतलब ए और माइनस ए दोनों के कंपोजिशन का फाई इमेज क्या होगा, इसमें जरा हम इंटरेस्टेड हैं, देखना चाह रहे हैं, तो इसको ऐसे देख सकते हैं। Phi A plus of minus A अगर हम निकालें तो homomorphism की प्रॉपर्टी है ना, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा फाई, तो phi A plus phi of minus A, इसी पे हम इंटरेस्टेड हैं, इसी पे फोकस किए रहेंगे। देखते हैं, देखते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ये इसके अंदर जो ए प्लस माइनस ए है, ए माइनस ए, ये तो आपका जीरो हो जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा, देखिएगा ये तो जीरो हो जाएगा, मतलब फाई ऑफ जीरो लेफ्ट में फाई ऑफ जीरो आ गया। राइट में क्या हो रहा है, राइट में आपका ये फाई ए है plus phi of minus A है। देखिए यहाँ पे ये जो पहले पार्ट में प्रूफ करा phi zero equal to zero dash, उसको यहाँ पे यूज करेंगे, उसको यहाँ पे यूज करेंगे। फाई जीरो को जीरो डैश के इक्वल लिखा और यहाँ पे फाई ए कॉपी कर लिया, plus phi of minus A पूरा कॉपी कर लिया। अभी देखिए यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ये लॉजिक लगेगा कि फाई ए आपका कहाँ का एलिमेंट है, आर डैश का कोई एलिमेंट है, फाई ऑफ माइनस ए कहाँ का एलिमेंट है, फाई लगने के बाद जो इमेज बनती है वो सब आर डैश में जाएंगी ना, कोडोमेन में जाएंगी, तो ये आर डैश का एलिमेंट है, ये आर डैश का एलिमेंट है, मतलब आर डैश, ये जो आर डैश कोडोमेन वाली, कोडोमेन वाली रिंग थी, यहाँ पे दो एलिमेंट्स हैं और उनको ऐड करने पे आइडेंटिटी आ रहा है। एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स में मैंने ये डेफिनेशन आपको बताई थी कि अगर दो एलिमेंट कोई ए प्लस बी है उनको ऐड करने पे आइडेंटिटी आ जाए, इसका मतलब ये है ये दोनों एलिमेंट एक दूसरे के एडिटिव इनवर्स हैं। क्या है, एक दूसरे के एडिटिव इनवर्स हैं। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि फाई ए और फाई ऑफ माइनस ए ये दोनों एलिमेंट ऐड करने पर आइडेंटिटी दे रहे, दे रहे हैं। इसका मतलब ये है कि एक दूसरे के एडिटिव इनवर्स हैं। ये क्या है, एक दूसरे की ये एडिटिव इनवर्स हैं। इसका मतलब it implies that phi of minus A is the additive inverse of phi A.
दोनों को ऐड करने पे आइडेंटिटी आ गई, मतलब ये दोनों एक दूसरे के इनवर्स हैं। किस रिंग में? आर डैश कोडोमेन वाली रिंग में ये दोनों एक दूसरे के एडिटिव इनवर्स हैं। इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि phi of minus A equals to negative of phi A. Additive inverse ऐसे लिखते हैं, जैसे ए का एडिटिव इनवर्स, ए का इनवर्स अगर लिखना है आपको, अगर ए का इनवर्स आपको लिखना है और ऑपरेशन एडिशन है तो ये हो जाएगा माइनस ए, और अगर मल्टीप्लिकेशन होता तो वन अपॉन ए हो जाता। हालांकि मल्टीप्लिकेशन की बात ही नहीं हो रही है, बात एडिशन की हो रही है। तो एडिशन में अगर इनवर्स आपको लिखना है तो एडिटिव इनवर्स नेगेटिव के साथ आता है। ए का एडिटिव इनवर्स क्या होगा? माइनस ए। तो फाई ए, फाई ए और फाई माइनस एक दूसरे के एडिटिव इनवर्स है, मतलब कि phi of minus A equals to minus phi A, ये चीज़ आपकी प्रूफ हो गई। तो दोनों चीज़ें आपने प्रूफ कर ली कि ring homomorphism में जो homomorphism आपकी है वो नेगेटिव को कैसे मैप करती है और जीरो एलिमेंट को जीरो डैश पे ले जाके मैप करती है। एक और बड़ा ही एनालॉगस कॉन्सेप्ट group theory में आपने सीखा है यहाँ पे और उसको रिपीट करेंगे, kernel of ring homomorphism. मैं जल्दी से आपको Ring-Theory में group theory को याद दिला दूँ एक बार। group theory में आपने क्या सीखा है, फिर Ring-Theory में आते हैं, फिर Ring-Theory में आते हैं, देखते हैं। group theory में आपने क्या पढ़ा था। देखिए group theory में आपने ये पढ़ा था कि अगर जी कोई ग्रुप है under the binary operation star, अगर जी कोई ग्रुप आपके पास था तो group theory में आपने पढ़ा था कि अगर homomorphism है, दूसरा ग्रुप जी डैश है, एक ग्रुप जी है दूसरा ग्रुप जी है जी डैश है, और ऑपरेशन यहाँ पे ओ मान लीजिए, ऑपरेशन यहाँ पे ओ मान लीजिए, तो अगर दोनों के बीच में homomorphism है, ये आपका जी है ये आपका जी डैश है, दोनों के बीच में आपका ये फाई homomorphism है, group theory में आपने पढ़ा था। तो जो डोमेन वाला ग्रुप है ना, इसमें कुछ ऐसे एलिमेंट्स का कलेक्शन, फाई homomorphism है तो पक्की बात है ये जीरो को, जीरो को उठा के जीरो डैश पे मैप करेगा, ये तो पक्की बात है, group theory हो Ring-Theory हो कोई भी थ्योरी हो, जीरो एलिमेंट को homomorphism हमेशा जीरो पे मैप करता है। लेकिन इसके अलावा अगर कुछ ऐसा हो जाए कि डोमेन वाले ग्रुप में, या आपने group theory में पढ़ा था, मैं रिकॉल कर रहा हूँ, मैं दोनों थ्योरीज को साथ साथ लेके चल रहा हूँ ताकि आप group theory को कोरिलेट कर पाएँ Ring-Theory से। तो group theory में आपने पढ़ा था कि अगर जीरो के अलावा भी कुछ एलिमेंट्स ऐसे हों डोमेन वाले ग्रुप के जो कहीं और इधर उधर नहीं, जो जाके जीरो डैश पे ही मैप हो, यानी आइडेंटिटी पे ही मैप हो, तो उन सारे एलिमेंट्स का कलेक्शन, डोमेन के उन सारे एलिमेंट्स का कलेक्शन, उन सारे एलिमेंट्स का कलेक्शन जो कोडोमेन की आइडेंटिटी पे जाके मैप होते हैं वो कहलाता था वहाँ पे कर्नल ऑफ फाई, मतलब कि कर्नल ऑफ homomorphism. यानी कि डोमेन वाले ग्रुप के वो सारे एलिमेंट्स जो कोडोमेन की आइडेंटिटी पे मैप हो रहे थे उनको वहाँ पे हम कहते थे kernel of phi, kernel of homomorphism. ये group theory में पढ़ा था। Ring-Theory में क्या है? Ring-Theory में सेम यही कॉन्सेप्ट है, Ring-Theory में सेम यही कॉन्सेप्ट है। देखिए कर्नल ऑफ फाई यहाँ पे कैसे डिफाइन होगा, ये आपकी एक रिंग आर है जो डोमेन के तरीके बिहेव कर रही है, दूसरी रिंग आर डैश है जो कोडोमेन के तरीके बिहेव कर रही है, इनके बीच में फाई कोई homomorphism है। तो अभी अभी आपने प्रूफ करा कि ये जीरो को कहाँ पे, जीरो को जीरो डैश पे, जीरो डैश पे यानी कि आइडेंटिटी को आइडेंटिटी पे मैप करेगा, ये तो आपने अभी अभी प्रूफ करा। इसके अलावा अगर कुछ ऐसा हो जाए, group theory के तरीके Ring-Theory अभी डिस्कस कर रहे हैं, अगर इसमें कुछ ऐसा हो जाए कि रिंग डोमेन वाली रिंग के कुछ और भी एलिमेंट हैं, जीरो के अलावा कुछ और भी एलिमेंट हैं जो जाके जीरो डैश पे मैप हो रहे हैं, जो जाके कहीं और नहीं जीरो डैश पे ही मैप हो रहे हैं, तो डोमेन वाली रिंग, डोमेन वाली रिंग के वो सारे एलिमेंट्स, वो सारे एलिमेंट्स जो कोडोमेन की, जो कोडोमेन की आइडेंटिटी पे मैप हो रहे हैं, उन सारे एलिमेंट्स का कलेक्शन आपका कहलाता है कर्नल ऑफ फाई, या वो इसको रीड करेंगे लैंग्वेज में kernel of ring homomorphism. अब जरा इसको आपको थ्योरी दिखाता हूँ जो बुक में आपको मिल जाएगी। यहाँ पे अब आपको बताते हैं कि बुक में जो, बुक में जो आपको डेफिनेशन मिल जाएगी कर्नल ऑफ homomorphism की, वो आपको ये डेफिनेशन मिलेगी। देखिए वही फिगर, डायग्रामेटिक अप्रोच वही है, ये आपकी रिंग है डोमेन वाली, ये आपकी रिंग आर डैश है कोडोमेन वाली। तो यहाँ पे जीरो एलिमेंट तो जीरो डैश पे मैप होगा। इसके अलावा अगर कुछ और एलिमेंट, कुछ और एलिमेंट जो है वो भी जाके जीरो डैश यानी कोडोमेन वाली रिंग की आइडेंटिटी पे मैप हो, तो वो सारे एलिमेंट्स का कलेक्शन आपका कर्नल ऑफ फाई कहलाता है। इसको लैंग्वेज में कैसे पढ़ेंगे, लैंग्वेज में कैसे दिया हुआ है देख लेते हैं, यहाँ से लैंग्वेज देख लेते हैं। Let phi be a homomorphism, वही चीज़ लिखी of ring R into R dash, then the kernel of phi is the set of all those elements of R, मतलब डोमेन वाली रिंग के सारे उन एलिमेंट्स का कलेक्शन है whose images are zero element of R dash, whose elements are zero, whose, uh, images are zero elements of R dash, मतलब वो सारे एलिमेंट्स डोमेन के जो कोडोमेन की आइडेंटिटी पे मैप हो जाए वो कहलाते हैं आपके कर्नल ऑफ homomorphism. अच्छा, इसको रोस्टर फॉर्म में सेट को स्टैंडर्ड तरीके से जो आपको मिलेगा डिनोट कैसे करेंगे कर्नल ऑफ फाई को, देखिए इसको वहाँ पे group theory में के से डिनोट करते थे, के ऑफ फाई group theory में लिखते थे। Ring-Theory में थोड़ा कॉन्सेप्ट अलग है, Ring-Theory में आई ऑफ फाई लिखते हैं, कर्नल फाई को आई ऑफ फाई आपको मिल जाएगा। हालांकि कुछ बुक्स Ring-Theory में भी के ऑफ फाई लिख देती हैं। तो कर्नल ऑफ फाई जो सेट है आपका homomorphism का, फाई आपका homomorphism है, उसको के ऑफ फाई या आई ऑफ फाई से डिनोट करते हैं। तो नोटेशन को लेके बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होंगे यहाँ पे। सेट को रिप्रेजेंट कैसे करेंगे देखते हैं। आई ऑफ फाई या के ऑफ फाई में वो सारे element, it will include all those A belongs to R, मतलब डोमेन वाली ring, such that phi A equals to zero dash, मतलब कि ये उन सारे एलिमेंट्स को कंटेन करेगा कोडोमेन, सॉरी डोमेन वाली रिंग के, जिनको फाई ले जाके आपका जीरो डैश, यानी कि जीरो डैश क्या आइडेंटिटी है आपकी आर डैश की, आर डैश की आइडेंटिटी है, उस पर ले जाके मैप कर दे। तो ये, ये आपको स्टैंडर्ड तरीका आना चाहिए पढ़ना, आप खुद से इसको डिफाइन भी कर सकें और अगर बुक में मिले तो समझ भी सकें कि कर्नल ऑफ फाई में एलिमेंट्स कौन-कौन से होंगे, एलिमेंट्स कौन-कौन से होंगे। जल्दी से यहाँ पे कुछ रिमार्क्स, कुछ स्टैंडर्ड चीज़ें भी आपको बता देते हैं कर्नल ऑफ फाई के रिगार्डिंग। कर्नल ऑफ फाई के रिगार्डिंग देखिए, पहला रिमार्क ही आपको यहाँ पे जानना है कि zero element of a ring means identity element of ये तो आपको मैंने वैसे भी बता रखा है, मैंने वैसे भी आपको बता रखा कि अगर जीरो एलिमेंट की बात हो किसी रिंग के लिए, अगर एक रिंग आपका आर है अंडर एडिशन मल्टीप्लिकेशन और इसमें बोला जाए जीरो एलिमेंट क्या है, तो जीरो किसके बारे में, एडिटिव जीरो बता सकते हो या मल्टीप्लिकेटिव जीरो बता सकते हो। जीरो बोले तो आइडेंटिटी एलिमेंट, जीरो एलिमेंट का मतलब आइडेंटिटी एलिमेंट। तो मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी तो रिंग में होगी नहीं, क्यों? क्योंकि आर अंडर मल्टीप्लिकेशन तो केवल सेमी ग्रुप है, क्लोजर एसोसिएटिव आइडेंटिटी तो है नहीं। अगर मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होती तो आपका रिंग रिंग ना होता, रिंग विद यूनिटी होता। तो जब भी जीरो एलिमेंट या आइडेंटिटी एलिमेंट की बात करी जाए रिंग में तो आपके पास केवल जीरो ही अवेलेबल है। मतलब कि रिंग की आइडेंटिटी अगर बोली जाए तो आप तुरंत समझेंगे जीरो की बात हो रही है, क्योंकि रिंग की आइडेंटिटी वन भी होती है, लेकिन तब होती है जब रिंग विद यूनिटी हो। अगर रिंग के पास यूनिटी है तो वन भी उसकी आइडेंटिटी होता है, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। लेकिन चूंकि मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में वो सेमी ग्रुप है, रिंग विद यूनिटी बोला नहीं जा रहा, तो आपके पास जीरो एलिमेंट जब भी बोला जाए तो आप केवल जीरो कंसीडर करेंगे, दैट इज एडिटिव आइडेंटिटी। ये तो खैर आपको पता ही होगा। दूसरी बात यहाँ पे ये बतानी है आपको कि अगर कभी ऐसा हो जाए कि जो कर्नल ऑफ फाई है, अगर I of phi, kernel of phi जो है वो आपका पूरा का पूरा रिंग आ जाए, तो उस केस में homomorphism को आप बोलते हैं जीरो homomorphism. ये थोड़ा स्पेशल चीज़ है आपके लिए, स्पेशल चीज़ है थोड़ा आपके लिए, ये मैं यहाँ पे आपको रिकॉल करा दूँ, ये थोड़ा स्पेशल चीज़ है आपके लिए। ये लास्ट रिमार्क जो है थोड़ा स्पेशल आपके लिए, इसको मैं यहाँ पे रिकॉल करा दूँ, देन आफ्टर क्लोज करेंगे आज का लेक्चर। यहाँ पे आपसे ये बोला जा रहा है कि अगर ऐसा हो जाए कि आपका जो डोमेन वाली रिंग आर है, कोडोमेन वाली रिंग आर डैश है, और इनके बीच में आपने एक फाई homomorphism डिफाइन करी है, और जीरो को तो जीरो डैश पे आप ले ही जाएंगे, जीरो को तो जीरो डैश पे ले ही जाएंगे, लेकिन अगर ऐसा हो जाए कि ये पूरा का पूरा सारे एलिमेंट्स डोमेन वाली रिंग के सारे एलिमेंट्स केवल और केवल आइडेंटिटी पे मैप होने लगे, मतलब जो कर्नल है ना वो कर्नल पूरा का पूरा डोमेन की रिंग को कंसीडर करने लगे, तो ऐसे केस में फाई जो homomorphism है उसको बोलते हैं जीरो homomorphism. इसलिए इसको जीरो homomorphism बोलते हैं क्योंकि ये सारे एलिमेंट्स को जीरो पे ले जाके मैप करवा दे रहा है। यानी कि जब कर्नल ऑफ फाई आपका डोमेन की रिंग को पूरा का पूरा कवर अप कर ले कर्नल, तो उस केस में आप बोलते हैं कि आपकी homomorphism जीरो homomorphism है। तो आज के लेक्चर में इतनी चीज़ें आपको बतानी थी, आप कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं।